स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में जीवन परिचय के बारे में अध्ययन करेंगे। तो आज जो है तुलसीदास का जीवन परिचय के बारे में बताया जाएगा। तो जीवन परिचय आपको तुरंत याद हो जाएगा। याद कराने का तरीका आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो सबसे पहले अगर तुलसीदास का जीवन परिचय आपको याद करना है तो कैसे याद किया जाएगा, तो सबसे पहला काम जो है एक जो है ऐसे कॉलम बना लेंगे जैसे यहाँ पर बना करके रखा गया है। देख सकते हैं जन्म क्या है, 1532 ईस्वी में हुआ है और स्थान क्या है, राजापुर गांव है। माता का नाम हुलसी है, पिता का नाम आत्माराम दुबे है। गुरु इनके कौन है, नरहरिदास हैं। पत्नी पत्नी जो है रत्नावली है और इनकी मृत्यु जो है सोलह सौ तेईस ईस्वी में है। और रचना क्या है, कवितावली, गीतावली, रामचरितमानस में से कोई एक लिख सकते हैं। अब इनका जीवन परिचय कैसे लिखना है, तो ऐसे कॉलम अगर आपको बना करके याद कर लेते हैं तो समझिए जीवन परिचय आपको याद हो चुका। और कैसे इनका जीवन परिचय बनाएंगे तो बहुत आसान तरीका है, बस बनाना आपको सिखा दिया जा रहा है। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में जरूर बना करके लिखिएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे तुलसीदास। अगर तुलसीदास का जीवन परिचय में सबसे पहला आपको सन याद रखना पड़ेगा, तो लिखेंगे यहाँ पर महाकवि तुलसीदास का जन्म, महाकवि महाकवि तुलसीदास का जन्म, तुलसीदास तुलसीदास जी का जी का जन्म जन्म सन, याद रखें सन पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में। किस सन में? पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में, पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में राजा बांदा जिला के, याद रखेंगे वादा जिला के, वादा जिला के, वादा जिला के राजापुर गांव में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? राजापुर गांव में हुआ था, राजापुर गांव में हुआ था। कितना आसान है। और कहाँ से ये लिखना है, तो ये जो कॉलम बनाए थे इसी कॉलम को देख करके लिखना है। सन पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में और राजापुर गांव में हुआ था। और इनका माता का नाम क्या है, हुलसी है। तो यहाँ लिखेंगे राजापुर गांव में हुआ था, में हुआ था, हुआ था। इनकी माता का नाम, इनकी माता का नाम, माता का नाम जो है, इनकी माता का नाम क्या था? देखिए कितना आसान है, इनकी माता का नाम तुलसी और हुलसी। कितना आसान है, हुलसी। इनकी माता का नाम क्या है? हुलसी है। आपको भूलेगा ही नहीं, इतना आसान नाम है हुलसी, याद रखेंगे हुलसी। और इनका गांव का नाम क्या था? राजापुर गांव। और सन क्या है? पंद्रह सौ बत्तीस है। माता का नाम हुलसी तथा पिता का नाम याद रखेंगे, पिता का नाम क्या था? लिखेंगे यहाँ पर पिता का नाम जो है, पिता का नाम आत्माराम दुबे है। पिता का नाम क्या है? आत्माराम दुबे। यहाँ लिखेंगे आत्माराम दुबे। इनका पिताजी का क्या नाम है? आत्माराम दुबे है, दुबे है। जब इनका जन्म हुआ था तो ये वह रोए नहीं थे। याद रखेंगे तुलसीदास जी का जब जन्म हुआ तो वह रोए नहीं थे, उनके मुंह से हे राम की आवाज़ निकला। तो इनकी माता इनको क्या समझ गई? राक्षस समझ गई, क्योंकि उनके पूरे बत्तीस दांत थे और उनका पालन पोषण के लिए एक दासी को क्या की दे दी। तो लिखेंगे जब इनका जन्म हुआ, जब इनका जन्म हुआ, जब इनका जन्म हुआ, जन्म हुआ हुआ तो वह रोए नहीं, वह रोए नहीं, रोए नहीं, नहीं उनके, उनके मुंह से, उनके मुंह से, मुंह से हे राम की आवाज़ निकला, हे राम की आवाज़ निकला, हे राम की आवाज़ निकला, हे राम की क्या निकला? आवाज़ निकला। और इनके पूरे क्या थे? बत्तीस दांत थे निकला तथा इनके पूरे बत्तीस दांत थे। पूरे, पूरे जो है कितने दांत थे? बत्तीस दांत थे। मतलब जन्म जब इनका हुआ तो उनके दांत कितने थे? बत्तीस थे, इनके पूरे बत्तीस दांत थे। इनकी माता, इनकी माता जो है इनको क्या समझ गई? इनकी माता इनको राक्षस समझ गई। इनको क्या समझ गई? राक्षस समझ गई। और राक्षस समझने की वजह से इनको जो है एक दासी को क्या की दे दी, राक्षस समझ गई। बहुत आसान है, समझ गई। इनको, इनको क्या कर दी? इनको जो है एक दासी को दे दी। राक्षस समझ गई, इनको एक दासी को दे दी, एक दासी को दे दी, दासी को दे दी।
दे दी। इनका पालन पोषण याद रखेंगे, इनका, इनका जो पालन पोषण हुआ, इनका पालन पोषण जो किया, कौन किया था? पालन पोषण किसने किया था? पालन पोषण दासी ने किया था। किसने किया? दासी ने किया था। कितना आसान है, इनका पालन पोषण किसने किया? एक दासी ने किया। बहुत आसान विधि से बताया जा रहा है, जिससे आपको ये जीवन परिचय हमेशा के लिए क्या हो जाए, याद हो जाए। अब इनका जो पालन पोषण जो दासी ने किया, इनके जो गुरु थे, इनके जो गुरु थे कौन थे? इनके गुरु नरहरिदास थे। इनके गुरु कौन थे? नरहरिदास, नरहरिदास जी थे, नरहरिदास जी थे। कितना आसान है, नरहरिदास जी थे। इनका जो है, इनका शादी जो हुआ, इनका शादी किससे हुआ? इनका शादी रत्नावली से हुआ। इनका शादी किससे हुआ? रत्नावली से हुआ, रत्नावली से हुआ, से हुआ। कितना आसान जीवन परिचय बताया जा रहा है। तो इसे जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में नोट भी कर लीजिए और कहाँ से ये बनाया गया है, तो बस इतने कॉलम अगर आपको याद है तो आप जो है इनका जीवन परिचय जो है आप सभी विद्यार्थी बना सकते हैं। अब इनका जो मृत्यु हुआ, तो मृत्यु किस सन में हुआ? तो काशी में जो इनका मृत्यु हुआ, काशी के अस्सी घाट पर सोलह सौ तेईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गया। लिखेंगे इनकी मृत्यु, इनकी जो मृत्यु हुआ कहाँ पे हुआ था? तो इनकी मृत्यु जो है काशी, कहाँ पे हुआ था? काशी के अस्सी घाट पे हुआ था। काशी के, काशी के अस्सी, अस्सी घाट पे हुआ था। अस्सी घाट पर सन किस सन में हुआ था? तो सन सोलह सौ तेईस ईस्वी में हुआ। तेईस, सोलह सौ तेईस ईस्वी में हुआ। कितना आसान है। तो जब भी यह जो है आप लोग अंडरलाइन जरूर कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर गांव है, राजापुर गांव, सन है, पिताजी का नाम है, तो यहाँ पे अंडरलाइन कर लेंगे। परीक्षा में ऐसे अंडरलाइन जरूर कीजिएगा। तो अगर अंडरलाइन जब करेंगे तो आपका नज़र जो है या अंडरलाइन जो किए रहेंगे तो वो एग्जामिनर का जो नज़र होगा सबसे पहले इसी पर जाएगा। तो यहाँ पर जो कर लेंगे, इनकी शादी रत्नावली से हुआ, इनकी मृत्यु जो है सोलह सौ तेईस ईस्वी में हुआ। तो इतना जो है बोर्ड परीक्षा में आपको लिखना पड़ेगा और लास्ट में जो है इनकी एक रचना लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे रचना, और रचना में जो है कोई एक रचना, अगर दो रचना पूछा जाएगा तो दो रचना लिखिएगा, अगर एक रचना पूछा जाएगा तो एक रचना लिखिएगा। तो यहाँ पर अगर एक रचना लिखना है तो यहाँ लिख सकते हैं इनकी रचना है कवितावली। कवितावली इनकी जो है क्या है, रचना है। कवितावली, गीतावली, रामचरितमानस इनकी क्या है, रचना है। तो परीक्षा में जो है जीवन परिचय आपको इतना ही लिखिएगा, आपको पूरा पूरा नंबर मिल जाएगा, क्योंकि इसमें जो है इनके बारे में बताना है, पूरी कहानी इनके बारे में नहीं लिखना है, इनका केवल जीवन परिचय के बारे में बताना है। और एक रचना पे रचना पूछा जाएगा, इस पे एक नंबर आपको रचना पर मिल जाएगा। तो यह जीवन परिचय तुलसीदास का जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे, तो इसे अपने कॉपी में जरूर नोट कर लीजिएगा। और अगला जो बनेगा बिहारी लाल का जीवन परिचय बनेगा, तो उसका भी वीडियो जो है आप सभी विद्यार्थी जरूर देख लीजिएगा। तो आज का वीडियो जो है इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।